अस्सलाम वालेकुम YouTube family, how are you all? I hope you all are doing well. तो यार सबकी ख्वाहिश होती है, मतलब सब सबका दिल करता है कि हमारी कोरियन स्किन हो जाए, जापानीज़ की तरह स्किन हो जाए। तो बिल्कुल वैसी तो नहीं हो सकती, लेकिन हम लोग कोशिश कर सकते हैं, ठीक है। तो यही कोशिश करने के लिए हम आज एक फ़ेस पैक बनाएंगे। ये पैक आप फेस पर लगा सकते हैं, बॉडी पर लगा सकते हैं, बॉडी आप लोग के जो प्राइवेट पार्ट्स होते हैं उधर लगा सकते हैं। तो आप लोग को जहाँ पर भी डार्कनिंग का इशू है ना, आप लोग वहाँ पर लगा सकते हैं। अक्सर हम लोग देखते हैं ना कि हमारे कुछ पार्ट्स जो है ना वो ब्लैक डार्कनिंग की तरफ जाना शुरू हो जाते हैं, लाइक हमारे नकल्स, एल्बोज या फिर नेक के ऊपर you know darkening आ जाती है। तो ये पैक इतना अच्छा ना इन सब चीज़ों के लिए, आप लोग इसे रेगुलर रूटीन में यूज़ करें और इसके आप लोग को इतने ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेंगे ना। तो मैं यहाँ पर आप लोगों को अप्लाई भी करके दिखाऊंगी और देख लेते हैं जनाब इसमें कौन कौन सी चीज़ें जाएंगी। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने ले लेना जनाब कॉर्नफ्लोर। तो कॉर्नफ्लोर जो है ना वो आपकी स्किन को ना रिजुनेट करता है, साथ में जनाब आपकी जो डेड स्किन होती है ना उसे ख़त्म करता है और साथ में आप लोग को ना इंस्टेंट लाइटनिंग और ब्राइटनिंग इफेक्ट देता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने ना two to three table spoons ना हमने कॉर्नफ्लोर के ले लेने हैं। साथ में जो दूसरी चीज़ आप लोग देखते हैं ना वो है मैदा, ठीक है। प्लेन फ्लोर जो होता है ना वो मैंने ले लिया है। मैदा जो है ना जनाब आपकी स्किन की ना टैनिंग ख़त्म करता है। अगर आपको कोई सन टैन है या सन बर्न है तो वो ख़त्म करने में आपकी मदद करता है, ठीक है। तो इसका जो है ना वो यूज़ जो है ना वो आप लोग की स्किन अगर डैमेज भी है ना तो उसे हील करने में भी बहुत ज़्यादा you know बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। और साथ में जनाब ये आप लोग की स्किन को इतना ज़्यादा ग्लोई कर देता है और फ्रेश कर देता है। तो जो मैदा ना वो बहुत अच्छी चीज़ है। अगर आप एट इटसेल्फ भी यूज़ करते हैं ना, खाली भी अगर आप इसे अपने फेस पर एज अ पैक लगा लेते हैं और थोड़ी देर के बाद धो लेते हैं तो आप लोग को फिर भी बहुत ज़्यादा ग्लो स्किन मिलेगी, ठीक है। तो उसके बाद हमने जनाब इसमें डाल देना है दही। दही आप लोग को सबको पता है कि ब्लीचिंग एजेंट होता है, ये भी आप लोग की स्किन को ना बहुत ज़्यादा अच्छा कर देता है। साथ में जनाब हमने इसमें मिल्क ऐड कर देना है। अगर आप लोग मेरे से क्वांटिटी पूछें तो मैंने यहाँ पर थ्री टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर लिया, थ्री टेबल स्पून ही मैंने यहाँ पर लिया जनाब आटा, मैदा जिसे कह लें। और जनाब हमने इसमें दो चम्मच दही के ऐड किए हैं और तीन चम्मच जो है ना वो मैंने दूध के ऐड किए हैं, ठीक है। अगर आप लोगों को इसकी कंसिस्टेंसी जो है ना वो थोड़ी सी वो लगे ना, क्या कहते हैं उसे, थिक लगे तो आपने मिल्क और ऐड कर लेना है, ठीक है। यहाँ फिर आप योगर्ट और ऐड कर लें, साथ में आप यहाँ फिर मिल्क ऐड कर लें। और यहाँ पर मैंने वन टेबल स्पून शुगर भी ऐड की थी, लेकिन वहाँ पर ना मेरा कैमरा जो था ना वो बंद था, मुझे ये था कि वीडियो बन रही है लेकिन वो बंद थी। तो आपने वन टेबल स्पून ना शुगर भी ऐड कर लेनी है, ठीक है। It's up to you कि आपने अगर उसका पाउडर डालना है पाउडर डाल लें, या फिर आपने अगर उसे वैसे ही डालना है तो वैसे ही डाल लें। तो ये हमारा एक बहुत ही मज़ेदार किस्म का पैक रेडी हो गया है। मज़ेदार इसलिए कह रही हूँ कि ये जो है ना खाने का दिल कर रहा था, देखिए इतना मज़े का लग रहा है, इतना मुलायम और इतना कमाल का लग रहा है। ये जो पांचों चीज़ों का हमने आज मिक्सचर बनाया ना, ये इतना कुछ ज़्यादा ये इफ़ेक्टिव है ना कि आप लोग जब इसे यूज़ करेंगे ना तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। जो दही और दूध है ना उसमें इतना ज़्यादा लैक्टिक एसिड होता है ना जो आप लोग की स्किन के लिए इतना ज़बरदस्त होता है ना आप लोग के अगर डार्क स्पॉट्स हैं, डार्क सर्कल्स हैं या फिर कोई ना किसी किस्म की पिगमेंटेशन है, तो ये सब कुछ का ना खात्मा कर देगी, ठीक है। तो ये आप लोगों ने रेगुलर बेसिस पर यूज़ करना है क्योंकि इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, मतलब कि ये बहुत अच्छी चीज़ है। आप लोग इसे रोज़ यूज़ कर सकते हैं, दिन में दो बार यूज़ कर सकते हैं और इससे ना आपकी स्किन ना धीरे धीरे बहुत ज़्यादा अच्छी होने लग जाएगी, ठीक है। आहिस्ता आहिस्ता ना थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन आपकी स्किन जो है ना वो आपकी पसंदीदा स्किन बनने लग जाएगी, ठीक है। तो इस तरह नहीं होता कि आपकी स्किन जो है वो बहुत जल्दी, मतलब एक यूज़ के बाद ही ना बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाती है। आप लोग को ना थोड़ा सा टाइम देना पड़ता है, तो इसलिए आप थोड़ा टाइम दिया करें, चीज़ों को यूज़ किया करें। एक ही बार आके ना आप लोग ये ना कहने लग जाया करें कि रिज़ल्ट नहीं मिला, तो एक बार से तो कुछ भी नहीं होता। मतलब कि कई चीज़ें होती हैं जिनका इंस्टेंट रिज़ल्ट मिलता है, ठीक है, लेकिन कई चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिन्हें रोज़ डेली बेसिस पर यूज़ किया जाता है और फिर उनका रिज़ल्ट मिलता है। ये होम रेमेडीज़ जो होती है ना, ये किसी केमिकल के बगैर होती हैं, तो आप लोगों को पता है कि केमिकल के बगैर जो चीज़ होती है वो ज़रा देर लगाती है, लेकिन रिज़ल्ट ज़रूर देती है और रिज़ल्ट जो होते हैं ना वो लॉन्ग लास्टिंग होते हैं, ठीक है। तो ये देखें जी, यहाँ पर मैंने लगा लिया था, थोड़ा सा खुश्क हो गया तो इसको मैंने पहले रब किया, उसके बाद मैंने ना ये टॉवल से रिमूव कर लिया। और पाँव इतने कोई मेरे मुलायम नरम हो गए थे ना, और स्किन जो है ना वो ग्लोई हो गई थी। तो इसे मैं रेगुलर बेसिस पर जब यूज़ करूँगी तो इतना कमाल का रिज़ल्ट देती है ना ये, तो आप लोगों ने इसे ज़रूर यूज़ करना है। और फिर जो कोई आठ नौ दिन गुजरेंगे ना, उसके बाद आप लोगों ने आके मैं मुझे ना आ, क्या कहते हैं फीडबैक देना है अपना, ठीक है। तो जनाब यहाँ पर मैंने ना एक क्रीम प्रिपेयर की हुई है, आप लोगों के साथ मैंने शेयर की है, मैं वही यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पर मैं अपने पाँव पर वो लगा लूँगी और अच्छे से मॉइस्चराइज़ कर लूँगी, ठीक है। क्रीम का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगर आप लोग देखना चाहें तो आप लोग देख सकते हैं। बहुत इफेक्टिव क्रीम है, आप लोग भी यूज़ करें, साथ में ये पैक यूज़ करें तो आप लोगों की बिना कोरियन स्किन तो हम नहीं कह सकते, लेकिन उससे मिलती जुलती ज़रूर हो जाएगी, ठीक है, जिसे आप ग्लास स्किन कह सकते हैं। अब ग्लास स्किन का ये मतलब नहीं है कि आप लोग बड़े गोरे चिट्टे दूध जैसे हो जाएंगे, ऐसा नहीं होता। मतलब आप लोगों के शेड में ना फ़र्क ज़रूर आता है, लेकिन एक दो टोन का फ़र्क पड़ जाता है। ये नहीं है कि अब आप या आ, मतलब बहुत ज़्यादा मतलब एक पर हैं तो आप दस पर चले जाएंगे, ऐसा नहीं हो सकता। दो तीन शेड्स का फ़र्क पड़ता है, उसके बाद आप लोगों को ना मतलब आप लोग की स्किन को आप बहुत ज़्यादा अच्छा रख सकते हैं, ठीक है। ग्लास स्किन का मतलब होता है कि आप लोग की स्किन ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो, बहुत ज़्यादा you know ऊपर कोई पिंपल वगैरह ना हो, कोई स्कार ना हो, कोई पिगमेंटेशन ना हो, तो ये होती है ग्लास स्किन। तो जब आप ये यूज़ करेंगे ना कंटिन्यूसली रेगुलर बेसिस पर, तो आप लोग की ग्लास स्किन हो जाएगी। बाकी जो मैंने आप लोगों से क्रीम शेयर की है ना, वो भी आप लोग यूज़ कर सकते हैं। उसका लगाने का तरीका मैंने वीडियो के अंदर ही बताया हुआ, लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। बहुत सेफ क्रीम्स है जैसे, लेकिन मैंने आप लोगों को बताया ना, आप लोगों ने वैसे ही यूज़ करना है तो आप लोगों को बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और लगाने का तरीका भी मैंने उसी में बताया और छोड़ने का भी वो भी उसी में बताया, ठीक है। तो ये वीडियो I hope कि आप लोगों को अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी हो तो आप लोगों ने ट्राई ज़रूर करना है, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय।